Hello lovely ladies, welcome to my channel आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि प्रेगनसी के टाइम पे जो नौजिया होता है जी मिशलाता है, वामिटिंग होती है जिसको की morning sickness भी कहा जाता है वो क्यों होता है और उससे आराम कैसे मिल सकता है तो चली शुरू करते हैं, बेना किसी देवी की प्रेगनसी के टाइम पे जाधा तर महिलाओं को सभी को तो नहीं लेकिन जाधा तर महिलाओं को जो प्रेगनसी के शुरुआती महीने होते हैं जो early pregnancy होती है खासतोर पे पहले तीन महीनों में काफी nausea होता है और जी मिचलाता है उल्टी भी होती है तो ये जो symptoms है इनको morning sickness कहा जाता है हलाकि morning sickness का मतलब ये नहीं कि ये सर्फ morning में ही रहते हैं ये कई बार पूरे दिन भी persist करते हैं symptoms तो इससे बहुत परिशानी होती है क्या होता है कि ये जो symptoms है ये जुड़ेवे होते हैं जो pregnant ladies की body में जो hormonal changes हो रहे होते हैं उसकी वज़े से ये symptoms produce होते हैं और जो pregnancy hormone है जसको की HCG कहा जाता है उसके levels बढ़ने के साथ भी ये symptoms associated होते हैं अब इनसे relief पाने के लिए क्या किया जा सकता है तो कुछ चीजें हैं कुछ ऐसे एतियात हैं जो आप बरत सकती हैं जिससे आपको थोड़ा से इसमें आराम मिन सकता है जैसे की सुबह बिस्तर से उठने से पहले करीब 15 या 20 मिनट पहले कुछ बिस्किट खा लें या जिससे कीवी ब्रेड खा लें सुबह के टाइम पे और उसके बाद ही उसके थोड़ी देर बाद 15-20 मिनट के बाद ही आप बिस्तर से उठें इसके अलावा आप क्या कर सकती है कि जो वैसे रेगिलरली तो हम लोग क्या करते हैं कि दिन में तीन टाइम हेवी खाना कहा लेते हैं प्रेकफास्ट लंच डिनर होता है हमारा में खाने का टाइम लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम पर मॉनिंग सिकनस से अगर आपको रिलीफ चाहिए तो आप इस तरीके के बड़े मील्स खाने की वजाए कोशिश करिए कि हर दो तीन घंटे पर थोड़े थोड़े स्नैक्स खा इसके अलावा एक साथ बहुत सारा पानी पीने से या बहुत सारा ज्यादा फ्लूएड जूस या कुछ भी लेने से बचे इसकी वजाए आप यह करें कि थोड़े थोड़े सिप्स लेते रहें पानी के या आइस चिप्स अगर आपका मन कर रहा है आइस चिप्स लेने का ब लेते रहें बहुत ज्यादा अमाउंट में एक साथ ना लें इसके इलावा खाने में आप जो बहुत ही तली भूनी चीजें बहुत ज्यादा स्पाइसी चीजें हैं और या कोई ऐसा खाना है जिसमें बहुत स्ट्रॉंग महक है जो आप से टॉलरेट नहीं हो रही है इस अराम मिलता है थोड़ा से अद्रक का रस लेलें या थोड़ी सी अद्रक का ुखड़ा थोड़ा सा चबा लें उससे वे आपको थोड़ा इसमें आराम मिलें इसके अलावा जो peer-op प्रोटीन वाली डाइट्स हैं जो थोड़ी हैवी होती हैं उनको आप सोने से पहले वाले अपने मील में लें ठीक है इसके अलावा अगली चीज जो आपको करनी चाहिए मौनिंग सिकनेस से रिलीफ पाने के लिए वो है कि प्रेग्नेंसी के इन शुरुआती महीनों में जब जर्णि लेने की कोशिश करिया ठीक है तो ज़्याधन तर तो ये जो मौनिंग सिकनेस होती है कि सिंटम्स जो है ये शुरू के 3 महीने ही रहते हैं ज़्याधन महीलाव में और उसके बाद ये अपने आप ही गायब हो जाते हैं या कम हो जाते हैं अब मैं आपको एक बात औ की नीराय पेट में तो उस condition को क्याते है हाइपर एमसिस ग्रैवडेरम तो इसके लिए आपको फिर डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है हो सकता है आपको हॉस्पिलाइज भी होना पड़े लेकिन अगर condition इतनी सिवियर हो गई है कि बहुत जादा वॉमिटिंग हो रही है और हॉस्पिलाइज भी है